नमस्कार, मैं हूं मनविंदर, MBN Network पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। तो गुजरात यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार पीयूष गोयल ने arvindkejriwal और संजय सिंह की टिप्पणियों के खिलाफ मानहानि का जो मामला दर्ज किया था ना, वो अब arvindkejriwal की गले की हड्डी बन चुका है। वैसे इस देश में दो ही ऐसे प्राणी हैं मोटे तौर पे, आई मीन कहने को तो बहुत सारे लोग कहते रहते हैं, लेकिन arvindkejriwal और rahul gandhi कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। हमेशा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नीचा दिखाना, उनका अपमान करना, उनके द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं देश के विकास के लिए, उनमें कमियां निकालना, ये इनका काम है। और ये दोनों व्यक्ति ऐसे हैं जो कई सारे घोटालों में फंसे हुए हैं और अक्सर अपने घोटालों को छिपाने के लिए, उनको लुकाने के लिए ये प्रधानमंत्री पर इस तरीके के बेहुदा अटैक करने की कोशिश करते हैं। और अब देखिए, आपके सामने ही है, rahul gandhi की तो सांसदी चले गई थी, रादर उनका बंगला भी छीन गया था, लेकिन फिर मशक्क़त की उन्होंने और उसके बाद उनकी सांसदी रेस्टोर होती है। उसके बाद चीज़ें थोड़ी नॉर्मल हुई, लेकिन अपनी आदत नहीं छोड़ी rahul gandhi ने। देखिए रिसेंट सदन में उन्होंने क्या-क्या बदतमीजियाँ की, मतलब जो देखने सुनने वाले लोग हैं उन्हें भी ताज्जुब होता है कि rahul gandhi को क्या किसी ने तमीज़ नहीं सिखाई, किस तरीके के भद्दे कमेंट करते हैं वो। खैर जाने दीजिए उन्हें, उनका ऐसा ही संस्कार है तो उसे कोई बदल नहीं सकता। केजरीवाल की बात करूं तो केजरीवाल हमेशा ये कहते हैं कि उनसे पढ़ा लिखा, उनसे ईमानदार कोई है ही नहीं। ईमानदारी आपने देख ली है उनकी, कितने ईमानदार निकले, कितने सारे घोटालों में फंसे हुए हैं। मैं आपको ज़रा पहले उनके घोटाले भी दिखा दूं, अगर मैं I am able to show you the list. Okay, I got it. ये लिस्ट है ऑफिस ऑफ amit shah. अब इनके घोटाले देखिए ज़रा एक नज़र, कितने घोटाले हैं। शराब घोटाला है, जल बोर्ड का घोटाला है, क्लासरूम घोटाला है और नकली दवाइयों का घोटाला है, लैब एक्सरे घोटाला है, मतलब घोटाले ही घोटाले। बसेस में, गाड़ियों में पैनिक बटन का घोटाला है, बस खरीद में घोटाला है, शीशमहल का घोटाला तो दो दिन पहले ही उजागर हुआ है। अब ये घोटाले छिपाने के लिए इसका मतलब ये तो नहीं कि आप प्रधानमंत्री का अपमान करेंगे, लेकिन नहीं, इन्होंने किया। तो गुजरात यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार पीयूष पटेल ने arvindkejriwal और संजय सिंह की टिप्पणियों को देखते हुए मानहानि का मुकदमा दर्ज कर दिया। अब अब हुआ ये है कि इनको Supreme Court से बड़ा झटका लगा है। उस पर भी विस्तार से बात करेंगे दोस्तों। और आपको याद होगा कि केंद्र ने दिल्ली के उपराज्यपाल को, यानी कि एलजीवी के सक्सेना को, दिल्ली महिला आयोग और दिल्ली विद्युत विनियामक आयोग जैसे किसी भी प्राधिकरण, बोर्ड एवं आयोग का गठन करने का पूरा अधिकार दे दिया है। यह अधिकार गृह मंत्रालय ने बाकायदा एक अधिसूचना जारी करके एलजी को दिया है और जिसमें ये कहा गया है कि दिल्ली के उपराज्यपाल ऐसे प्राधिकरण, बोर्ड, आयोग और वैधानिक निकायों में सदस्यों की नियुक्ति भी कर सकते हैं। तो ये समझ लीजिए कि एलजी ने इस दिशा में अपना पहला कदम रख दिया है और एक तीर से उन्होंने कई सारे निशाने कर डाले हैं। किसने? एलजी ने। अब arvindkejriwal के लिए सब तरफ से बुरी खबरें आ रही हैं। देखिए, इधर चुनाव होने वाले हैं, इधर शीशमहल का सारा जो घोटाला है, गड़बड़ झाला है, वो सब सबके सामने आ गया है। पीडब्ल्यूडी ने पूरे सामान की लिस्ट जारी कर दी है और इधर Supreme Court का झटका, यानी कि आम आदमी पार्टी पर मुसीबतों की एक लाइन लग चुकी है। अब ये भी समझ लीजिए आप कि ये जो Supreme Court का झटका लगा है, ये कोई छोटा झटका नहीं है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आपसे मेरा वही आग्रह, वही निवेदन, चैनल को subscribe कर लीजिए और कंटेंट अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट मेरे लिए बहुत ही अहमियत रखते हैं। तो सभी नेशनलिस्ट, राष्ट्रवादी चैनल के प्रति अपना स्नेह, अपना सपोर्ट बनाए रखिए। तो राष्ट्रपति के नए आदेश से उपराज्यपाल और राजधानी में सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी दोनों के बीच में नए सिरे से एक टकराव शुरू हो गया है। आपको याद होगा पिछले साल राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में एक विधेयक का संशोधन किया था। That day was, year was 2023। अपनी मंजूरी देते हुए उन्हें, उन्होंने ये कहा था इस विधेयक में कि अधिकारियों के सभी तबादले और नियुक्तियां अब राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण द्वारा की जाएंगी। इस पर भी मैं विस्तार से बात करूंगी, लेकिन इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि जो झटका Supreme Court से arvindkejriwal को लगा है, वो झटका जो है बहुत जोर का झटका लगा है। आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो arvindkejriwal तमाम सारी मुसीबतों में घिरे हुए हैं। शीश महल और भी कई सारी उनके दिमाग में चीज़ें चल रही हैं, कैसे जवाब देंगे जनता के बीच में जब जाएंगे। लेकिन ये जो Supreme Court का झटका है ना, ये इनको बहुत महंगा पड़ने वाला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री को लेकर के इन्होंने जो कमेंट किया था, जिस तरीके से उनको अपमानित करने की कोशिश की थी, अब उसमें इनको इनसे सवाल पूछे जाने का वक्त आ गया है। Supreme Court ने मानहानि के इस मामले पर रोक लगाने वाली उनकी मांग को खारिज कर दिया है। अब अगर उनकी मांग को खारिज कर दिया है तो ये समझ लीजिए कि अब उनकी एक और नए मुकदमे में उनकी पेशियां शुरू हो गई हैं, जिससे केजरीवाल के खिलाफ गुजरात में आपराधिक मानहानि का मामला चलता रहेगा। पेशियों पे उन्हें जाना पड़ेगा, यानी एक और काम लग गया है केजरीवाल के लिए। हुआ यह है कि arvind kejriwal ने निचली अदालत से जारी सम्मन को चुनौती देते हुए इस मामले पर रोक लगाने के लिए Supreme Court में याचिका दायर कर दी। अच्छा, आपको याद है ना कि ये सीधे पहले Supreme Court जाते हैं, फिर उनको वहां से डायरेक्ट किया जाता है कि नहीं, आप पहले लोअर कोर्ट जाइए, वहां से प्रोसीजर को जो है आप फॉलो कीजिए। जमानत के इनके मामलों में भी तो यही हुआ, ये सीधे Supreme Court जाते हैं क्योंकि वहां पता है कि इनकी अपनी टीम है, इनके सॉलिड वकील हैं, इनके अभिषेक मनु सिंघवी हैं, उनके और लगे बगे हैं जो इनको बचा के ले जा सकते हैं। ये इन्हें हमेशा गफलत रहती है, लेकिन कानून से ऊपर दोस्तों कोई नहीं होता। तो इससे पहले गुजरात हाईकोर्ट ने उनकी इस मांग को अस्वीकार कर दिया था। और आपको ये भी याद होगा कि 2024 में Supreme Court ने संजय सिंह की ऐसी ही मांग को ठुकरा दिया था और अब केजरीवाल की याचिका वो भी अस्वीकार कर दी गई है। दरअसल गुजरात यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार पीयूष पटेल ने arvind kejriwal और संजय सिंह की टिप्पणियां जब बहुत ज्यादा बढ़ गईं, जब वो ज्यादा बड़बड़ करने लगे, जब उन्होंने आए दिन प्रधानमंत्री का अपमान करना शुरू कर दिया, तो उन्होंने मानहानि का मुकदमा दर्ज किया। अच्छा, लोग ये सोचते हैं कि मानहानि का जो मुकदमा होता है वो कुछ समय चलेगा, उसके बाद खत्म हो जाएगा, लेकिन आपके सामने ही बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है and recent example rahul gandhi का है। हाई प्रोफाइल आपके सामने उदाहरण है उनका, जिसमें उनकी सांसदी चले गई थी और वो पैदल हो गए थे। हालत ये हो गई थी कि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूंगा, क्योंकि चुनाव लड़ नहीं सकते। तमाम सारी मुसीबतों में एकदम से वो गिर गए थे और ये हालत तो rahul gandhi की हुई थी, लेकिन केजरीवाल की हालत इससे भी बुरी होगी।
अब arvind kejriwal ने ये मांग की थी कि उनके खिलाफ चल रहे मानहानि के मामले पर रोक लगाई जाए। Then justice Hrishikesh Roy और जस्टिस एस वी एन भट्टी की बेंच ने ये स्पष्ट कर दिया है कि Supreme Court की एक अन्य बेंच ने इसी मामले में 8 अप्रैल को संजय सिंह की याचिका को खारिज कर दिया था। इसलिए कोर्ट का ये कहना है कि हम सबके लिए एक जैसा ही दृष्टिकोण रखेंगे, यानी कि जो संजय सिंह के लिए था वही इनके लिए। और इससे पहले आपको याद है गुजरात हाई कोर्ट ने फरवरी में संजय सिंह और arvind kejriwal की याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया था और उसी याचिका में उन्होंने मामले के खिलाफ जारी सम्मन को रद्द करने की अपील की थी। संजय सिंह और केजरीवाल ने गुजरात यूनिवर्सिटी की ओर से दायर मामले में निचली अदालत के द्वारा दायर सम्मन और उसके बाद सत्र न्यायालय में जारी सम्मन के खिलाफ उनकी जो रिव्यू याचिकाएं थी उनको खारिज करने के आदेश को चुनौती देते हुए हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। यानी कि ये इनकी पूरी आदत है, इनकी जो लीगल टीम है ना वही इनके लिए आ, जी का जंजाल बनी हुई है, क्योंकि वकील को तो अपनी फीस चाहिए और वो फीस कहाँ से आ रही है? जनता के पैसे से। इनका तो कुछ जाता नहीं है। इतने दिन जेल रह करके आए इनके इतने सारे लोग, सबको एक लाइन से अभिषेक मनु सिंघवी जिस लीगल टीम को हेड करते हैं उसने ही सबके पैरोकारी की, सबके मुकदमे उन्होंने ही लड़े हैं, चाहे वो केजरीवाल हो, चाहे वो संजय सिंह हो, चाहे वो सत्येंद्र जैन हो, चाहे वो विभव कुमार हो, चाहे वो विजय नायर हो, जो भी हो, मैंने कोई छोड़ा तो नहीं, maish sisodiya, सबके मुकदमे यही लड़ते हैं और मोटी फीस लेते हैं। You can't imagine कि एक हेयरिंग इनकी कितनी कॉस्टली होती है, लेकिन सो what, इनके लिए इनकी सेहत पे क्या फर्क पड़ता है? वो पैसा तो जनता का है, जनता की गाड़ी कमाई ये अपने गलत कामों को सही करने में खर्च कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए इनको। अब, अब इनको करारा जवाब मिल गया है हाई कोर्ट में जब इन्होंने याचिका दायर की थी, अब Supreme Court में भी इनको झटका लगा है। तो ये जो झटका Supreme Court से लगा है ना, ये इनको बहुत भारी पड़ेगा। You know, इसमें ये जेल जा सकते हैं। अच्छा, रही सही कसर शीशमहल वाले मामले में पूरी हो गई है, मतलब वहाँ जो कि इनकी अयाशियाँ चल रही थी सब उजागर हो गई हैं। अयाशियाँ इन ए सेंस कि जो इन्होंने अपने आ, कहना चाहिए कि लाइफस्टाइल को इन्हेंस करने के लिए घर में जो सामान रखे हुए थे, घर में जो सोफे थे, जो किचन के अप्लायंसेस थे, जो इनके वॉशरूम में सामान लगे हुए थे, जो इनके गैजेट्स थे, they all are very expensive. अब अगर आज की तारीख में मैं बात करूं टोटो स्मार्ट टॉयलेट सीट, तो आज की तारीख में उसको सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है गूगल पे। क्यों? हर आदमी देखना चाह रहा है, हर व्यक्ति उसको जानना चाह रहा है कि आखिर उसमें ऐसा क्या है। मैंने एक वीडियो कल डाली है, आप चाहें तो उसमें देख सकते हैं। टोटो स्मार्ट टॉयलेट मशीन के बारे में, आ, सीट के बारे में सब कुछ संबित पात्रा ने डिटेल से बताया है। मैंने उसका वीडियो उसमें इन्हेंस किया है, आप उसको देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि वो आखिर क्या बला है। और देखिए सबसे इंटरेस्टिंग क्या है, उस कमोड को वहां से गायब कर दिया गया। It means उसको कहीं और इम्प्लांट किया गया है, तो उसमें कुछ खास बात होगी ना। एक नॉर्मल इंसान जो है, अगर बाथरूम में, आप बाथरूम में फ़ोन लेके जाते हैं तो बड़ा संभाल के चलते हैं कि कहीं गिर ना जाए, गीला ना हो जाए। लेकिन केजरीवाल का जो वॉशरूम है वो रिमोट से ही कंट्रोल होता है, और जो साधारण व्यक्ति है वो तो उस रिमोट को देखकर ही डर जाएगा कि कहीं कोई गलत कमांड ना दे दी जाए। आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, then you can got my point कि किस तरीके से उसका जो वर्किंग uh, है आप देख सकेंगे। तो केजरीवाल की काफ़ी लानत मलानत हो चुकी है शीश महल को लेकर के, और अभी तो ये शुरुआत है। देखिए ये शीश महल से टोटो स्मार्ट टॉयलेट जो गायब हुआ है और पीडब्ल्यूडी ने जो सूची जारी की है, ये बहुत बड़ी मुसीबत का संकेत है arvind kejriwal के लिए, क्योंकि ये ऐसे समय में पीडब्ल्यूडी ने सूची जारी की है जब तीन महीने के बाद विधानसभा के चुनाव है, और लोग भूलेंगे नहीं इसको, क्योंकि अब तो दिल्ली के लोग ये कह रहे हैं कि हमें arvind kejriwal का शीश महल जैसे मुगल गार्डन है उसको खोला जाता है लोगों के देखने के लिए, वैसे ही उनका शीश महल भी खोला जाए और इन्हें देखने की इजाजत दी जाए कि अंदर आखिर है क्या। इतनी क्यूरियोसिटी है, इतने महंगे सामान वहां क्यों लगाए गए हैं, वो ये देखना चाहते हैं। और आप यकीन मानिए, अगर लोगों ने वो सब इनकी शान शौकत के सामान देख लिए तो फिर इन्हें कोई घास नहीं गिरेगा, कोई इन्हें अपना सही मैंडेट देने के लिए नहीं चुनेगा। arvind kejriwal को आ, आने वाले दिनों में you know बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, ऐसा दिखाई दे रहा है, क्योंकि जब से पीडब्ल्यूडी ने वो सूची जारी की है, एक बार मैं देखती हूँ अगर मैं आपको दिखा पाऊँ तो वो सूची, आप भी हैरान हो जाएंगे। देखिए तस्वीर के साथ पूरी लिस्ट, इनके कितने करोड़ के टीवी हैं, कितने करोड़ के इनके फ्रिज हैं, ओवन है, सोफा है, एलईडी है। आम इंसान तो इनके बारे में सोच भी नहीं सकता। कॉफी मशीन है और इनके जो पर्दे हैं, तमाम सारी चीजें हैं, मैं लास्ट वीडियो में दिखा चुकी हूँ आपको। एंड जिस पे ज्यादा चर्चा हो रही है, that is smart Toto smart toilet seat. तो ये आपने देखा, रिमोट भी दिखाई दे रहा होगा आपको। तो ये अब इस कमोड की वजह से इनकी बड़ी थू-थू हो रही है। और देखिए ये क्या कह रहे हैं, कल तक आप इनके बड़े आवाज सुन रहे थे ऊंची, लेकिन जब से पीडब्ल्यूडी ने सूची जारी की है, arvind kejriwal को किसी ने किसी मंच पर नहीं देखा है। पहले वो क्या कहते हुए घूम रहे थे, हमें इसलिए जेल भेजा गया है ताकि हम दिल्ली वालों की सुविधाएं बंद कर दें। What a funny joke. अपने जेल जाने की वजह बताने के लिए इन्होंने एक लेटर भी आ, प्रिंट कर दिया है, दिल्ली वासियों की दहलीज पे उसको ड्रॉप करवा रहे हैं ताकि केजरीवाल ही नहीं, maish sisodiya, सत्येंद्र जैन, संजय सिंह सबको बेगुनाह वो बता सके पब्लिक की नजर में। लेकिन वो गीत ऐसे ही नहीं है कि ये पब्लिक है, ये सब जानती है और ये अपने आप को जनता की नजरों में अच्छा बताने के लिए इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं। एंड खुद को अच्छा बताना और प्रधानमंत्री में कीड़े निकालना, ये इनकी पुरानी आदत है। अब ये सब समझ चुके हैं, दिल्ली की पब्लिक समझ चुकी है। लेकिन अब तो पीडब्ल्यूडी ने आम आदमी पार्टी को बिल्कुल नंगा कर दिया है, मुंह छिपाने की जगह नहीं मिल रही है उन्हें, क्योंकि सड़क पे निकलते हैं तो लोग चप्पलें लेके मारते हैं इन्हें। और भगवंत मान तो बहुत खुश होंगे इस समय, क्योंकि केजरीवाल अपनी बचाएं या भगवंत मान की बजाएं, एलजी ने ऐसा हाल कर दिया इनका कि इनका बाहर निकलना मुश्किल हो गया है और पूरी तरह से arvind kejriwal की हेकड़ी निकाल दी है। जिस तरीके से एलजी ने आतिशी और स्वाति के पर कतरे हैं, स्वाति तो देखिए पार्टी में है नहीं है एक ही बात है, लेकिन हाँ आतिशी को आज बहुत बुरा लग रहा है क्योंकि उनके जो अधिकार हैं उनका कहीं ना कहीं वो सोच रहे हैं कि हनन हुआ है। लेकिन एलजी ने तो जो गृह मंत्रालय ने उन्हें कहा है वो किया है। अब उन्होंने क्या किया है वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग, आप सुनिए। दिल्ली महिला आयोग के सहायक सचिव ने डीसीडब्ल्यूडी के सभी।
सभी संविदा कर्मचारियों को तत्काल प्रभाव से पदों से हटाने का निर्देश जारी कर दिया है। और डीसीडब्ल्यूडी मंत्रालय ने अप्रैल 2024 में इस आदेश को पास किया था, लेकिन राजभवन की ओर से सोमवार को इसे मंजूरी मिली है। तो ये जो सोमवार को इन्हें मंजूरी मिली है और चुनाव से ठीक पहले, इसके आप मतलब समझिए। इससे पहले दिल्ली के एलजी ने मई में दिल्ली महिला आयोग से 223 कर्मचारियों को हटा दिया था, ऐसा ही आदेश आया था और कहा गया था कि डीसीडब्ल्यूडी की उस समय की अध्यक्षा swatimaliwal ने नियमों के खिलाफ जाकर के बिना अनुमति के कर्मचारियों की नियुक्ति की थी, जिसके बाद आम आदमी पार्टी की सांसद और दिल्ली महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष swatimaliwal ने बड़ा तमाशा किया था। काफी सारे उसने तीर छोड़े थे एलजी पर। swatimaliwal ने कहा था कि ये सब हरेसमेंट है और हम तो बहुत काम कर रहे हैं और हमारी टीम है, चालीस लाख से ज़्यादा, चालीस लाख से ज़्यादा कॉल को सुना है और उसमें दुष्कर्म पीड़ित हैं, एसिड पीड़ित हैं, सबकी भलाई के लिए वो काम कर रहे हैं और महिला पंचायत के माध्यम से पचास हजार महिलाओं की बात सुनी है, दो लाख केसेस को सुलझाया, तमाम सारी बातें उन्होंने कही कि हमने ये काम अकेले नहीं किया है, इन लोगों ने भी किया है, ब्ला ब्ला। लेकिन सवाल ये है कि काम के लिए ही तो आयोग होता है, हेराफेरी करके नियुक्तियां करने के लिए आयोग नहीं होता है। और एलजी ये भी जानते हैं कि ये सारा खेल arvindkejriwal का किया धरा है। ये जो नियुक्तियां उन्होंने की हुई थी इलीगल, जिनको उन्होंने अब निरस्त कर दिया है तत्काल प्रभाव से, तो सब तरफ से arvind kejriwal घिर गए हैं। एक तो शीश महल, दूसरा Supreme Court से जो उन्होंने प्रधानमंत्री का अपमान किया उसका जवाब देना पड़ेगा, और एलजी ने रही सही कसर पूरी कर दी है। तो arvind kejriwal के लिए सब तरफ से बुरी खबरें हैं। तो ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा आने वाले दिनों में कि कैसे, कैसे arvind kejriwal सिर उठा के चल सकेंगे पब्लिक के बीच में, वोट मांगने के लिए जाएंगे, क्योंकि अभी तो बहुत सारी बातें लोगों को पता नहीं है। तब लोग उनके एमएलएस को चप्पलों से मार रहे हैं, पीट रहे हैं, उनका निकलना मुश्किल हो गया है। किसी यात्रा में अ, दो दिन से तो arvind kejriwal दिखाई नहीं दिए, जब से शीश महल का सामान बाहर आया है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।